नमस्कार दोस्तों, सरकारी जॉब ज्ञान के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे UPPCS pre exam दो हज़ार इक्कीस की बड़ी अपडेट के बारे में। जी हां दोस्तों, एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। आफ्टर आंसर की आपकी जो कट ऑफ है वो क्या रहेगी, इसके बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जिसे हम एक अनुमानित कट ऑफ कह सकते हैं या फिर एक संभावित कट ऑफ हम इसे कह सकते हैं, जिसके बारे में बात करेंगे। साथ ही में दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आपका जो safe score रहेगा वो क्या रहेगा, जिस स्कोर पर आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं कि आप कितना नंबर यहाँ पर बना रहे हैं। अगर इतने नंबर से इतने नंबर के बीच में आप स्कोर कर रहे हैं तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। इसी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। सो वीडियो को लाइक से जरूर देखिएगा। साथ ही मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर दबा लें। साथ ही में आने वाले घंटे के बटन को जरूर दबा लें ताकि आगे आने वाली सभी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। सो फ्रेंड्स, आंसर की आ चुकी है UPPCS pre exam दो हज़ार इक्कीस की। तो आप सभी ने उम्मीद करता हूं अपनी आंसर की मिला ली होगी एंड आपको ये भी पता लग गया होगा कि आपके कितने नंबर्स यहां पर बन रहे हैं। सो चलिए अभी हम जानते हैं कि हमारी जो प्री की जो कट ऑफ रहेगी उसके बारे में कि हमारा जो प्री का safe score रहेगा वो कितने नंबर से कितने नंबर के बीच में रहने वाला है। सो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आ चुके हैं हम कट ऑफ के बारे में, UPPCS प्री एग्जाम दो हज़ार इक्कीस की कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। एक संभावित कट ऑफ हम आपके लिए लेकर के आए हैं, जो कि आप ही के नंबर के आधार पर हमने इस कट ऑफ को डिसाइड किया है, इस कट ऑफ को फिक्स किया है और आप ही के नंबर के आधार पर हमने बताया कि आपकी बार जो कट ऑफ रहेगी वो कितने नंबर के बीच में कट ऑफ रहने वाली है। सो अगर बात कर लें हम जनरल कैटेगरी से, तो जनरल कैटेगरी से जो भी कैंडिडेट सेवेंटी नाइन से एटी थ्री नंबर के बीच में नंबर बना रहा है वो सभी कैंडिडेट अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। एक सेफ जोन के अंदर ये सभी कैंडिडेट चले जाते हैं जो भी उन्यासी से तिरासी नंबर के बीच में स्कोर कर रहे हैं। वहीं जनरल फीमेल के लिए अगर बात कर लूं तो सतहत्तर से इक्यासी नंबर के बीच में सभी फीमेल्स जो है सेफ रहेंगी। अगर आप सतहत्तर से इक्यासी नंबर के बीच में स्कोर कर रही है तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, यहां पर आपको कोई भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसी के साथ में दोस्तों मैं बात करता हूं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए। तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए अगर मैं बात कर लूँ तो पचहत्तर से उन्यासी नंबर के बीच में अगर आप लोग स्कोर कर रहे हैं तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आप एक सेफ जोन के अंदर यहाँ पर चले जाते हैं, मतलब कि आपको यहाँ पर एक आपके जो सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं अगर आप इस नंबर पर अपना जो है स्कोर कर रहे हैं तो। वहीं अगर मैं बात कर लूँ ओ बी सी कैटेगरी के लिए, तो दोस्तों ओ बी सी कैटेगरी के लिए अगर मैं बात करूँ तो चौहत्तर से सतहत्तर नंबर आपका जो है ये स्कोर रहने वाला है। इस नंबर के बीच में अगर आप स्कोर कर रहे हैं तो आप अपने आप को सेफ समझिए, यहाँ पर आपको किसी भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। आप बहुत अच्छा स्कोर जो है यहाँ पर आ, ले रहे हैं, बहुत अच्छा स्कोर आप कर रहे हैं, तो आप अगर चौहत्तर से सतहत्तर नंबर के बीच में स्कोर करते हैं तो आपको यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसी के साथ मैं दोस्तों बात करता हूँ एस सी कैटेगरी के लिए। तो एस सी कैटेगरी की अगर मैं बात करूँ तो इकहत्तर से पचहत्तर नंबर के बीच में स्कोर करने वाले सभी छात्र अपने आप को सेफ जोन के अंदर समझ सकते हैं। सेफ जोन कहने का मतलब है दोस्तों मेरा कि आप जो है इस अगर आप इकहत्तर से पचहत्तर नंबर के बीच में स्कोर कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर जो है सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आप जो है प्री को यहाँ पर क्वालिफाई कर लेंगे एक सौ एक परसेंट, बहुत ही अच्छा स्कोर आप यहाँ पर कर रहे हैं। तो एस सी कैटेगरी से इकहत्तर से पचहत्तर नंबर के बीच बहुत अच्छा स्कोर है। वहीं दोस्तों एस टी कैटेगरी की बात करूं तो एस टी कैटेगरी के लिए दोस्तों सरसठ से सत्तर नंबर, मतलब सड़सठ नंबर से सत्तर नंबर के बीच में अगर आप स्कोर करते हैं तो आप एक बहुत अच्छा स्कोर यहाँ पर खड़ा कर रहे हैं, आप एक बहुत अच्छा स्कोर यहाँ पर जो है क्रिएट कर रहे हैं। तो ऐसे में दोस्तों आपके यहाँ पर सेफ जोन के अंदर चले जाते हैं और आपके सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सो अब की बार जो कट ऑफ रहेगी दोस्तों S C, S T, O B C, general, general male, female, E W S सभी कैटेगरी के वाइज मैंने यहाँ पर आपको कट ऑफ बताई है। सो नीचे कमेंट बॉक्स में देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों के डाटा के बिना मैं यहाँ पर कोई भी एक संभावित कट ऑफ नहीं बता सकता हूँ। सो अगर आपको एक एग्जैक्ट कट ऑफ चाहिए जिस पर मतलब आपको पूरी तरीके से विश्वास हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपने नंबर लिखना बिल्कुल मत भूलना, ताकि सभी कैंडिडेट जो है आपस में एक दूसरे के नंबर देख सकें कि कितना स्कोर कितने कैंडिडेट कर रहे हैं, और उसी नंबर के आधार पर दोस्तों आपके द्वारा बताए गए आपके नंबर्स के आधार पर ही मैं जो है आपके लिए एक बेहतरीन एक्सपेक्टेड कट ऑफ लेकर के आ सकता हूं, एक बेहतर और इससे भी बेहतर एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ लेकर के आ सकता हूं, जिसमें आप लोगों को एकदम से एग्जैक्ट बताया जाएगा कि आपकी जो है इस बार की कट ऑफ क्या रहेगी। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की लेटेस्ट जो है अपडेट। सो वीडियो कैसी लगी है नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा। UPPCS pre exam दो हज़ार इक्कीस या फिर मेंस एग्जाम दो हज़ार इक्कीस से संबंधित सभी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को जरूर दबा लें, ताकि जब भी हम कोई लेटेस्ट अपडेट डालें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। सो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। सो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद दोस्तों।